तो आज इस lecture में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप Countries, States एंड cities के डेटा को इंसर्ट कराओगे अपने mongodb डेटाबेस में। और हमें यहाँ पर ये भी चेक करना है कि जो हम डेटा इंसर्ट कराएंगे डेटाबेस के अंदर, Countries, स्टेट एंड cities एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होनी चाहिए, मतलब कि कुछ कॉमन होना चाहिए जब हम इंसर्ट कराएंगे, ठीक है। तभी तो आप कुछ एपीआईज आप क्रिएट करोगे तो वो डिपेंडेंस ड्रॉप डाउन आप क्रिएट कर पाओगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर मेरा एक न्यू प्रोजेक्ट सेटअप है, यहाँ पर देख पा रहे हो साइड में, तो आप चाहे कुछ भी करो। और यहाँ पर मैं आपको एक मेन चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पर मैं Bulk Operation का परफॉर्मेंस यहाँ पर करने वाला हूँ इस प्रोजेक्ट के अंदर, क्योंकि यहाँ पर मैं Bulk Operation को इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि आपके पास Countries होंगे, States होंगे, cities, मतलब ये हज़ारों में डेटा आपके पास आने वाला है, ठीक है। हज़ारों डेटा आपको इंसर्ट करने के लिए आप ऐसा तो नहीं है कि मॉडल, मॉडल का यूज़ करो, ठीक है, फिर न्यू करके आप उसमें हर बार सेव करा रहे हो, सेव करा रहे हो, ये बे-, बेस्ट अप्रोच नहीं है, ये बैड अप्रोच है, ठीक है। इसलिए हम यहाँ पर अपना Bulk Operation perform करने वाले हैं जो कि एक साथ चुटकियों में आपका डेटा इंसर्ट कर देगा डेटाबेस में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे को दो चीज़ें इंस्टॉल करनी है। सबसे पहले मैं यहाँ पर इंस्टॉल करूंगा npm install mongodb, ठीक है, क्योंकि मैं mongodb का यूज़ करके ही मैं यहाँ पर Bulk Operation को परफॉर्म करा पाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे को उसे इनिला-, इनिशियलाइज पहले करना होता है, इसलिए mongodb यहाँ पर मेरे लिए ज़रूरत होने वाला है, ठीक है। तो ये थोड़ा इंस्टॉल होने में टाइम ले रहा है अभी, ठीक है। इंस्टॉल हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हो। अभी यहाँ पर आ, मेरे को जो दूसरा पैकेज इंस्टॉल कराना है वो काफ़ी यूजफुल है आपके लिए, उसका नेम है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं टाइप कर रहा हूँ npm install, आपको लिखना है simple country and state and then आपका सिटी, ठीक है। ये एक पैकेज है जो कि आपको कंट्री, स्टेट, सिटी निकाल करके आपको दे देता है ऑल ओवर वर्ल्ड की, ठीक है, जितनी भी आपकी Countries हैं, States एंड cities हैं, ठीक है। तो इतना काम करने के बाद अब हम आते हैं अपने एक फाइल हम क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पर, जिसका नेम मैं रख लेता हूँ लाइक index.js, चाहे आपकी कोई भी फाइल हो। अगर मान के चलिए आपका कोई प्रोजेक्ट था, बस आपको इंसर्ट ही कराने थे ये कंट्री, States एंड आपके cities, तो आप एक अलग से फाइल बना करके उसे नोड जो आपका फाइल नेम होगा उसको सिंपल रन कर दीजिएगा, आपके सिंपल एंटर हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको रिक्वायर करनी है जो अभी हमने पैकेज इंस्टॉल किया है, ठीक है। तो मैं रिक्वायर करूंगा, उसमें से मैं Countries निकालूंगा, States निकालूंगा, cities निकालूंगा, ठीक है। अब जो मैंने पैकेज अभी इंस्टॉल किया है उसका नेम है कंट्री स्टेट सिटी, ठीक है। अब इसके पास मैं डॉट लगाऊंगा तो ये मेरे को कंट्री दे देगा, जितनी भी कंट्री होंगी, मतलब इसके पास कुछ मेथड्स होंगे जो कि अभी मैं कॉल करूंगा, ठीक है। लाइक मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ कंट्री नाम का, ठीक है। सेम मैं क्या करता हूँ, सेम मैं तीन और वेरिएबल बना लेता हूँ, एक मेरा होगा स्टेट के लिए स्टेट, ठीक है, एक होगा मेरा सिटी के लिए, ठीक है, ये सिटी के लिए। अब सेम मैं यहाँ पर क्या करूँगा, डॉट, अगर मैं डॉट लगाऊंगा और यहाँ पर सिटी आ चुका है, सॉरी स्टेट का मैं यूज़ करूँगा, बेसिकली स्टेट है हमारा ये, ठीक है। और यहाँ पर सिंपल इसके लिए मैं सिटी लिखूंगा, ठीक है। अभी ये क्या हुआ, इनके पास कुछ ऐसे मेथड्स आ चुके हैं इन वेरिएबल्स के पास जो कि आप ये तुरंत कॉल करो और तुरंत आपको डेटा मिलेगा, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, लाइक मैं कंसोल डॉट लॉग कराता हूँ सबसे पहले Countries को, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, कंट्री डॉट, अभी यहाँ पर जैसे मैंने कंट्री डॉट किया तो यहाँ पर गेट ऑल Countries का आपके पास ऑलरेडी ऑप्शन आ चुका है। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, गेट ऑल Countries कर सकते हो। लाइक ये मेथड है जो कि अगर मैं यहाँ पर देखिए मैंने ये सेव किया कोड और मैं यहाँ पर इसको रन करता हूँ, like node index dot J S, ठीक है। आप नोड, सॉरी नोड था बेसिकली, मैंने एन डी ओ ई कर दिया है, ठीक है। तो नोड मॉन भी स्टार्ट कर सकता हूँ, पर फिलहाल मैं एक ही बार कर रहा हूँ इसे स्टार्ट, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने देख सकते हो गाइस, यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का डेटा फॉर्मेट देखने को मिल रहा है, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसमें मैं थोड़ा ऊपर करके दिखा देता हूँ, इसमें लाइक कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। नेम, आईएसओ कोड, ये हमारे आईएसओ कोड काफी काम का होने वाला है। बाकी आप चाहो तो रख सकते हो, नहीं चाहो तो मत रखना, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, इसका जो फॉर्मेट है वो मेरे को नीड पड़ने वाली है, इसलिए मैं क्या करता हूँ एक न्यू मतलब एक कंट्रोल एन करके यहाँ पर इसको पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। मैं बाद में मेरे को नीड पड़ेगी ना, इनमें से कुछ चीज़ें मेरे को कॉपी करनी होंगी, ठीक है, मतलब कीज की नीड पड़ने वाली होगी, ठीक है। सेम मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर देखो अभी इसके पास कंट्री के पास काफ़ी और मेथड्स हैं, like get country by code, ठीक है। अब गेट कंट्री बाय कोड, यहाँ पर आप क्या करोगे, कोड पास करोगे कंट्री का, उस स्पेसिफिक कंट्री का आपको उस गेट कंट्री के दे देगा, ठीक है, डेटा जो भी होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सेम स्टेट का देख लेते हैं हम, state dot get all states करूंगा, ठीक है। बाकी और मेथड्स हैं जो कि आप यूज कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसे अगेन हिट करता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर मेरे को States मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो ये States मिल चुके हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर ये आपको स्टेट सारी जो कि कुछ और भी हैं स्टेट जो कि अभी आपको मोर आइटम्स में दिखाई दे रही हैं, अभी आपके डेटाबेस में जाएंगे तब सब आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ से मैं इसको भी कॉपी कर लेता हूँ सैंपल जो कि मेरे को रखना होगा। यहाँ पर जो हमारा काम का है वो आईएसओ कोड हमारे काम का है, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं इसके नीचे यहाँ पर मैं एक लाइन बना लेता हूँ स्टेट के लिए, ठीक है, क्योंकि मेरे को एक की की नीड पड़ने वाली होगी इसमें, ठीक है। तो ये मेरा स्टेट के लिए होगा और एक मैं सिटी के लिए भी यहाँ पर रेस्पॉन्स कॉपी कर लूँगा, ठीक है, एक छोटा सा मतलब डेमो के लिए, जैसे कि हमें बार बार कंसोल डॉट लॉग ना करना पड़े, ठीक है। तो सिटी के पास आऊँगा, city dot get all cities आ रहा है, get cities of country, get cities of state, यहाँ पर आप इन तीनों का यूज कर सकते हो।
आप इसका ऑफिशियली डॉक जा करके पढ़ सकते हो, जो कि आपको पैकेज का मिल ही जाएगा जैसे आप सर्च करोगे गूगल पर, ठीक है। तो node index dot J S किया, अभी यहाँ पर देख सकते हो आपके पास सिटी आ चुकी है, जो कि ये रहा कंट्री कोड आ रहा है, स्टेट कोड आ रहा है, बेसिकली ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ से इसको एक सैंपल रेस्पॉन्स जो है यहाँ से कॉपी करके यहाँ रख लेते हैं, जैसे कि हमें बार बार कंसोल डॉट लॉग ना कराना पड़े, ठीक है। अब मैं कर देता हूँ कंसोल डॉट लॉग को, कंसोल को कर देता हूँ नीचे, ठीक है। टर्मिनल जो था मेरा नीचे हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम वर्किंग करने वाले हैं, तो जैसा कि आपको पता है हमारे पास सारा का सारा डेटा आ रहा है, जो कि काफ़ी सारा डेटा है, हज़ारों में डेटा है। हम यहाँ पर मॉडल के साथ वर्किंग नहीं करेंगे, हम बेवकूफ़ इतने नहीं है कि हम मॉडल के साथ वर्किंग करें और हमारा कोड जो है काफ़ी टाइम ले, ठीक है, और क्या पता ड्रॉप भी हो सकता है, ठीक है। पर यहाँ पर हम बल्क ऑपरेशन का परफॉर्म करने वाले हैं। तो हमने जैसा कि मैंने आपको बताया mongodb का हम यूज़ करेंगे, तो मैं यहाँ पर रिक्वायर करूँगा सबसे पहले mongodb को। तो यहाँ पर हम mongodb को ले लेते हैं, ठीक है। इसके पास होता है एक मोंगो क्लाइंट, ठीक है, तो हम उसका यूज करेंगे। मोंगो क्लाइंट ये आ चुका है, ठीक है। तो मैं इसी का एक वेरिएबल बना लेता हूँ, const Mongo client is equal to इस तरीके से, ठीक है। अब मेरे को सबसे पहले तो अपने डेटाबेस से कनेक्टिविटी करनी है मोंगो क्लाइंट का यूज करके, मोंगो क्लाइंट डॉट कनेक्ट, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, एज अ स्ट्रिंग मैं क्या करूंगा सबसे पहले लाइक mongodb, ठीक है, ये आपको प्रोवाइड करना है, and then colon slash slash and then आपका जो यूआरएल है लाइक आपका ये है लोकल होस्ट, ठीक है, लोकल होस्ट डालो या आप इस तरीके से भी डाल सकते हो one twenty seven dot zero dot, इस तरीके से भी तो डालते हो ना आप, ठीक है, तो इस तरीके से भी डाल सकते हो। और फिर यहाँ पर आपको ये जरूरी है कि आपका पोर्ट नंबर आपका ये जो है ना टू सेवन जीरो वन सेवन, वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना ही होगा, ठीक है। स्लैश लगाया, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर हमें एक फंक्शन पास करना है, और फंक्शन बेसिकली मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर लेक्चर बना रखा है, बल्क ऑपरेशन आप कैसे परफॉर्म कराते हो जब आपके पास हजारों डेटा होता है, ठीक है। इसको कर देता हूँ मैं थोड़ा साइड में। अब यहाँ पर हमारा क्या करने वाला है, बेसिकली यहाँ से आपका mongodb ये यूआरएल आपका चला गया, ठीक है। एंड then यहाँ पर हमें चेक करना होगा, बेसिकली ये दो पैरामीटर्स ले रहा होगा, ठीक है, जो कि बेसिकली आपका एरर होगा, ठीक है, एरर, ठीक है, एरर होगा, और यहाँ पर आपका एक होगा डीबी, ठीक है, ये एरर डीबी, ठीक है। अभी ये हमारा जो डीबी है वो काफी यूजफुल होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, बेसिकली अब हम चेक कर लेंगे सबसे पहले कि एरर तो नहीं आ रही आपके कनेक्टिविटी में, तो हम क्या करेंगे उसे थ्रो कर देंगे, थ्रो एरर, ठीक है। अब थ्रो हो जाएगी, वरना हमारा नीचे का कोड तो चलना ही है। एक मैं वेरिएबल बना लेता हूँ बैड डी बी ओ करके, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर डीबी डीबी तो मैंने ऑलरेडी ऊपर दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, तो मेरे को इसको यूज करना होगा। तो DB sorry DB dot DB, ठीक है, इसके पास डीबी मेथड है जिसमें हम क्या करेंगे बेसिकली अपना यहाँ पर अपना डेटाबेस का नेम पास करेंगे। ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है आपके डेटाबेस तो यहाँ पर ऑलरेडी उसका पास कर सकते हो। और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर हम डाल लेते हैं लाइक डिपेंडेंट डिपेंडेंट डेटा करके कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये मेरा डेटाबेस है जो कि अभी एग्जिस्ट नहीं करता है यहाँ पर कहीं पर भी, ठीक है। तो अभी ये क्रिएट हो जाएगा जब हमारा बल्क ऑपरेशन परफॉर्म होगा। तो यहाँ पर मैंने डेटाबेस से कनेक्टिविटी की है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूंगा, बेसिकली इस डेटाबेस के अंदर क्या कलेक्शन क्रिएट होना चाहिए। सबसे पहले आपको पता है Countries होगा, स्टेट होगा, सिटीज होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, डीबीओ का यूज करेंगे, डीबीओ डॉट कलेक्शन, ठीक है। कलेक्शन में आप यहाँ पर वो नेम प्रोवाइड करने वाले हो, लाइक मैं यहाँ पर सबसे पहले तो मेरा Countries होगा, वो आपने यहाँ पर प्रोवाइड किया। अब यहाँ पर हमें ये इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर आपको इनिशियलाइज करना है अपने बल्क ऑपरेशन परफॉर्म कराने के लिए। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इनिशियलाइज, यहाँ पर ये आ चुका है, क्या आ चुका है basically initialize under bulk op, sorry हमें यहाँ पर करना होगा ऑर्डर बल्क, ठीक है। ये I think मेरे को सजेशन में या तो आना चाहिए था, पर आया क्यों नहीं है, चेक कर लेता हूँ एक बार। डॉट इनिशियलाइज, हाँ आ तो रहा है। अनऑर्डर एक होता है, अनऑर्डर एक होता है ऑर्डर, ठीक है। तो हमें यहाँ पर ऑर्डर वाला यूज करना चाहिए, ठीक है। तो ऑर्डर वाला हम यहाँ पर यूज करेंगे, जो कि मैंने अभी क्या किया है, अपने कलेक्शन को कनेक्ट किया Countries, ठीक है। और फिर मैंने यहाँ पर क्या किया, इनिशियलाइज कर दिया उसमें बल्क ऑपरेशन, ठीक है। ये B U L K O P मतलब बल्क ऑपरेशन, ठीक है। इनिशियलाइज कर दिया मैंने किस कलेक्शन पर, ये वाले कलेक्शन पर, ठीक है। तो अब मैं इस कलेक्शन पर बल्क ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता हूँ। लाइक मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ जिसमें मैं क्या कर लेता हूँ, Countries बल्क करके मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ जो कि मेरा ये स्टोर हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर इतना काम कर लिया आपने। अब यहाँ पर आपको करना है क्या, सबसे पहले आपको Countries निकाल लेनी है एक वेरिएबल में, लाइक Countries करके, एंड then आपको पता है कंट्री हमें कैसे निकलेंगी सारी की सारी, जो कि हमारा ये कंट्री नाम का वेरिएबल है, इसके पास एक मेथड है गेट ऑल Countries, ठीक है। यहाँ से हम सारी की सारी Countries निकालने वाले हैं और हम इसका एक फॉर ईच लूप चला लेते हैं जिससे कि हम बल्क ऑपरेशन को परफॉर्म करा पाए। Countries dot for each, for each में हम क्या करेंगे, यहाँ पर बेसिकली एक वेरिएबल बना लेते हैं कंट्री, जिसमें एक एक करके कंट्री आ रही होंगी आपकी, ठीक है। इतना काम किया। अब हमें यहाँ पर जो एंट्रीज आ रही हैं, मतलब Countries जो आ रही हैं, उनको हमें इंसर्ट कराना है। तो हम क्या करेंगे, countries dot countries bulk dot insert, ठीक है। यहाँ पर हमें Countries बल्क डॉट इंसर्ट का यूज करना होगा और इस इंसर्ट के अंदर आप एक ऑब्जेक्ट पास करोगे, ठीक है। अब सबसे पहले तो मैं एक नेम रखूंगा इसका, कंट्री का नेम, ठीक है। अब कंट्री का जो नेम था वो रेस्पॉन्स में हमें क्या मिल रहा था, लाइक वो हमें मिल रहा था सिंपल नेम, ठीक है, इसलिए मैंने ये यहाँ पर कॉपी किए थे। तो मैं कंट्री डॉट नेम, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पर डिपेंडेंट ड्रॉप डाउन बनाने होंगे तो हमें कुछ कॉमन तो रखना ही होगा। लाइक आप कंट्री में रखो या मत रखो उससे कोई फर्क नहीं है, पर हम क्या करते हैं यहाँ पर आईओएसओ कोड रख लेते हैं, ठीक है।
तो लाइक मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, कुछ भी नेम रख सकते हो, जरूरी नहीं है कि जो मैं नेम रखूँ वो आप रख लो। लाइक मैं यहाँ पर रख लेता हूँ शॉर्ट नेम, ठीक है, शॉर्ट नेम करके आप कोड मतलब कंट्री कोड वगैरह डाल सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर अपने पिछले लेक्चर से रिलेटेड यहाँ पर जो है ये कीज रख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने लास्ट लेक्चर जो बनाया था Countries स्टेट एंड सिटी का ड्रॉप डाउन आप डिपेंडेंसी ड्रॉप डाउन आप कैसे क्रिएट कर सकते हो, उनकी एपीआई जो मैंने क्रिएट की थी तो उनमें इस तरीके से नेम थे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, कंट्री डॉट और जो मेरा क्या था बेसिकली आईएसओ कोड, ठीक है, ये जो आईएसओ कोड है वो मेरे को नीड है इंसर्ट कराने की, ठीक है। नीड तो नहीं है बेसिकली, कंट्री में नीड नहीं है, आपको States और सिटीज में पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने Countries बल्क जो है ऑपरेशन परफॉर्म मतलब इंसर्ट कराने के लिए ये यूज कर दिया है। अब मैं क्या करूंगा, Countries बल्क को जो है एग्जीक्यूट कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि ये जब तक इंसर्ट नहीं करेगा जब तक मैं Countries बल्क डॉट एग्जीक्यूट का यूज ना करूं मेथड का, ठीक है। और मैं यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग करा देता हूँ कि Countries इंसर्टेड, ठीक है। अभी Countries तो इंसर्टेड हो जाएंगी, पर मैं चाहूंगा कि मैं ऐसे ही करके States एंड अपनी सिटीज को भी इंसर्ट कराऊं। तो मैं क्या करता हूं, सिंपल इनको कॉपी कर लेता हूं, ये एक साथ चुटकियों में आपका डेटा इंसर्ट करा देगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये तो बेसिकली मेरा Countries का था, अब यहाँ पर मैं रख लेता हूँ cities, ओ सॉरी States, States बल्क रखूंगा और यहाँ पर जो इसका नेम रखूंगा वो मैं रखूंगा States, ठीक है। और यहाँ पर जो मेरा मेथड होने वाला है वो होने वाला है state dot get all states, ठीक है। और यहाँ पर हम रख लेंगे States नाम का वेरिएबल, ठीक है। और यहाँ पर भी हम रख लेंगे States नाम का वेरिएबल। यहाँ पर हम रखेंगे एक एक स्टेट आ रही है, बेसिकली हमने स्टेट निकाली। और यहाँ पर Countries बल्क में नहीं जाएगा, ये States बल्क में जाएगा। अब यहाँ पर मैं इसको भी States बल्क डॉट एग्जीक्यूट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ States इंसर्टेड, ठीक है। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि हमें डेटा क्या क्या इंसर्ट कराना है, ठीक है। एक बार हम चेक कर लेते हैं स्टेट, States बल्क, States नाम का आपका क्या होने वाला है बेसिकली यहाँ पर आ, आपका कलेक्शन, ठीक है। और फिर आपने सारी States निकाली, फॉर ईच लूप चलाया, एक एक स्टेट निकल रही है, पर यहाँ पर हमें इस स्टेट में से सारा का सारा डेटा निकालना जो हमें नीड है। लाइक मैं स्टेट के अंदर आ जाऊँ तो मेरे को स्टेट का नेम निकालना है और मेरे को यहाँ पर निकालना है, आ, यहाँ पर आप निकालोगे, क्या निकालोगे बेसिकली, यहाँ पर आपको निकालना है बेसिकली कंट्री कोड, ठीक है, नॉट आईएसओ कोड, ठीक है। यहाँ पर कंट्री कोड आपको इसलिए निकालना है क्योंकि आपका लाइक इंडिया हुआ तो यहाँ पर इंडिया आ रहा होगा, ठीक है। ये तो बेसिकली किसी और का था, यहाँ पर मैं अभी आपको लास्ट में दिखाऊंगा कि क्या हमारा ये परफेक्ट वर्क कर रहा है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आप रखो कंट्री कोड, यहाँ पर आईएसओ कोड के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम कंट्री कोड के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि फ्रंट एंड साइड वाले क्या कर रहे होंगे, कंट्री कोड भेजेंगे जो कि आपका ये होगा, जिसके बेस पर हम सारी की सारी उन्हें States रेस्पॉन्स कर देंगे, ठीक है।
यहाँ पर स्टेट में से हम क्या करेंगे, स्टेट डॉट नेम आया, ठीक है, स्टेट डॉट नेम जो कि आपका ये रहा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, स्टेट डॉट कंट्री कोड का यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर यहाँ पर इसका हम की का नेम भी चेंज करेंगे। लाइक मैंने यहाँ पर लिख दिया कंट्री शॉर्ट नेम। ये जो बेसिकली मैं नेम रख रहा हूँ ना, बेसिकली एक्चुअली मैंने जो लास्ट लेक्चर में बनाए थे उसमें इसी तरीके से मैं की यूज़ कर रहा था, ठीक है। तो आप अपने तरीके से की रख लो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या रखने चाहते हो, ठीक है। आई मतलब यहाँ पर आप कंट्री कोड भी डाल सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, स्टेट डॉट, यहाँ पर मेरे को कंट्री कोड डालना है, ठीक है। कंट्री कोड लाइक इंडिया का I N होगा, मलेशिया का एम आई होगा, ठीक है, इस तरीके से होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सक्सेसफुली States जो है इंसर्टेड हो चुके हैं। I hope आपको अंडरस्टैंड हो रहा होगा जो भी मैंने किया। सेम मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मेरा जो है अब चलने वाला है सिटीज़ के लिए, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख दूंगा सिटीज़ और यहाँ पर मैं सिटीज़ बल्क लिखूंगा और यहाँ पर हम सिटीज़ लिख देते हैं और यहाँ पर हम वो मेथड कॉल कराएंगे city city dot get all cities, ठीक है। यहाँ से हमें सारी सिटीज़ मिली। अब मैं यहाँ पर सिटीज़ का फोर ईच लूप चलाऊंगा, सिटी में से सिटी एक एक करके सिटी मिल रही होगी, तो मैंने सी I T Y ले ली है, ठीक है। अब मैं बल्क ऑपरेशन परफॉर्म कराऊंगा सिटीज़ बल्क के अंदर, तो मैंने यहाँ पर लिखा सिटीज़ बल्क, सॉरी मैंने सिटीज़ बल्क नहीं लिखा, यहाँ पर सिटीज़ लिख दिया है, तो सिटीज़ बल्क डॉट इंसर्ट, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, बेसिकली यहाँ पर आ रहा होगा, बेसिकली मैं यहाँ पर सबसे पहले इसको एग्जीक्यूट को चेंज कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ सिटीज इंसर्टेड, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास सिटीज का डेटा क्या आ रहा था जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका नेम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पर आपका नेम इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर आपका स्टेट कोड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर ना कि कंट्री कोड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी क्या होगा, लाइक आपके पास, मैं आपको थोड़ा अंडरस्टैंड करा दूं, यहाँ पर आपका कंट्री आया, फ्रंट एंड वालों के पास Countries हो रहे हैं हो रहे हैं ऑलरेडी, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, अपने पास से कंट्री कोड भेजा जो कि उनके पास आईओएस कोड था, ठीक है, जो कि यहाँ पर हमारे पास कंट्री कोड ये सेव्ड है, ठीक है, लाइक इंडिया आया चाहे कुछ भी आया, ठीक है। फिर यहाँ पर हमें स्टेट कोड इंपॉर्टेंट है, ना कि हमें कंट्री कोड इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है स्टेट के अंदर सिटी होती है, कंट्री कोड के अंदर हमें यहाँ पर नहीं चेक करनी है, ठीक है। तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम क्या करेंगे, नेम के अंदर city dot name, city dot name गया, ठीक है, और यहाँ पर हमें डलवाना है स्टेट कोड, ठीक है। यहाँ पर हमें डलवाना है स्टेट कोड। यहाँ पर हम इसका नेम कुछ भी रख सकते हो, लाइक मैंने यहाँ पर रख लिया स्टेट नेम करके, ठीक है। स्टेट नेम में मैंने यहाँ पर रख लिया सिटी डॉट, यहाँ पर मेरे को नीड पड़ने वाली है किसकी, स्टेट कोड की, ठीक है। स्टेट कोड मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरे स्टेट कोड के बेस पर ही मैं उसकी सिटी फाइंड आउट कर पाऊंगा, ठीक है। तो ये मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर सिटीज इंसर्टेड हो चुकी हैं आपकी। अब गाइज ये वाली हमें टेस्टिंग की नीड पड़ने वाली है, तो हम इसको क्लोज कर देते हैं।
तो अभी ऐसा कोई डेटाबेस मेरे पास एग्जिस्ट नहीं करता है जो कि अभी हमने डिपेंडेंसी डिपेंडेंट का चेक किया था, ठीक है, कोई एग्जिस्ट नहीं करता है। आना होता तो यहाँ पर सी और डी के, सी और ई के बीच में आ गया होता, ठीक है। अब मैं इस कोड को रन करने वाला हूँ, मैं थोड़ा इसे टॉप पर लेकर जाता हूँ और हम चेक करने वाले हैं कि क्या ये हमारा वर्किंग करेगा या नहीं, ठीक है। नोड इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है, यहाँ पर जो कंसोल है हमारे वो चलने चाहिए। तो यहाँ पर ये जो है नोड मोन नहीं स्टार्ट किया, बेसिकली मैंने नोड कर दिया। कंसोल देख सकते हो Countries इंसर्टेड हो चुकी हैं, फिर States आपकी इंसर्टेड हो चुकी हैं, फिर सिटीज आपकी इंसर्टेड हो चुकी हैं चुटकियों में। मतलब इस तरीके से आपका बल्क ऑपरेशन परफॉर्म हुआ है। मैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ, अभी मेरा डेटाबेस यहाँ पर आ जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर डिपेंडेंट डेटा आ चुका है। इसके अंदर अगर मैं जाता हूँ, सबसे पहले मैं Countries की बात कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ सबसे पहले मेरी कंट्री एग्जिस्ट करती है नहीं, नेम कॉलन इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चेक करता हूँ, देख सकते हो गाइस मेरे पास इंडिया आ रहा है। अब जहाँ पर मैं रहता हूँ वो मैं सारा कुछ चेक करने वाला हूँ। मैं अब जाऊँगा States के पास, मेरा स्टेट जो है यूपी है, तो लाइक मैं यहाँ पर आ, नेम डाल देता हूँ उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है। आई थिंक नेम ठीक है, हाँ प्रॉपर ठीक है। कंट्री शॉर्ट नेम आ रहा है, ठीक है, इंडिया आ रहा है, प्रॉपर है कि इंडिया में आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है। एंड then मैं चलता हूँ अब सिटीज के पास। सिटीज के पास आए, यहाँ पर मैं जहाँ रहता हूँ वो रहता हूँ मैं मथुरा में, तो मैं मथुरा चेक करूंगा क्या मथुरा इसमें एग्जिस्ट करता है या नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस मथुरा आ चुका है और मेरा जो स्टेट नेम आ चुका है यूपी, ठीक है। तो मतलब इस तरीके से हम जो है वर्किंग करा सकते हैं, अपने फ्रंट एंड वालों को दे सकते हैं। ये आपका एपीआई बनाओगे तो काफी यूजफुल रहेगा, आपके ऊपर डिपेंडेंट रहेगा कि आप क्या करवाना चाहते हो, ठीक है। तो ये करवा लीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर्स में। अगर आपको और भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो। So thank you guys.